जाएंगे दोस्तों आपके अपने चानल एसके यहां इस्टड़ी पर एक बार फिर से स्वागत है बहुत ही मात्वपूर वीडियो आपको पता चल जाएगा साधी चोंको यहां पर जिक्सस करने वाले हैं आपको अची तरीके से बताने वाले हैं जो भी चीज रहेगी यहां प्याज आपको अची तरीके से समझाएंगे चले चुट आपको अची तरीके से बता दें आओ समझाने का प्रयाज करतें का अच्छा बारा सब्जेट कमेस्ट्री की बात करेंगे मोस्ट इंपोर्टन जो क्विशन से आपके लिए उसकी चर्चा करने वाले हैं तो 95 परसे चैनल वहां पर इसकी पीडियाप आपको मिल जाएगी ठीक है जो यह प्रस्ण को देख लेते हैं प्रस्ट देखे क्या है सवने संख्या या सवनानांग की परिवासा दीजिए चले देखते हैं इसका क्या मतलब होगा अच्छी तरीके समझेंगे और आपको अच्छी तरी परिवासा देने आ रहे हैं देखिए यहां पर क्या होगा रक्षी कोलायड की सक्ति को किसको रक्षी कोलायड की सक्ति को सोन संख्या से व्यक्त किया जाता है सोन संख्या की परिवासा निम्न प्रकार से दी जाती है तो संख्या की परिवासा है निम्न प्रकार से दी जाती है कौन से प्रकार है यहां पर देखेंगे किसी द्रव इसने ही कोलायट की जो किसी द्रव इसने ही कोलायट की स्वण संख्या उसका मिली ग्राम में वह भार है जो गोल्ड सॉल के 10 एमल में उपस्तित होने पर 10% एमल को डालने पर सॉल के लाल रंग से नीले रंग में परिवर्थित होने को रोकने के लिए परियापत है ठीक है तो यह प्रशना आपको समझ में आ गया होगा अच्छी तरीके से काने का मतलब क्या है कि जो द्रव इसने ही कोलायट है उसकी स्वण संख्या उसका मिली ग् सॉल के 10 एमल में उपस्थित होने पर 10% एन एसीयल विलियन के एक एमल को डालने पर सॉल के लाल रंग से नीले रंग में परिवर्थित होने को रोकने के लिए परियापत है ठीक है तो यह बहुत ही महतुकूर परिवहास है आपके लिए बहुत बार एक्जाम में आ चुक ह इसलिए हमने आपको बताया चलिए अगला प्रशन देखें अगला प्रशन क्या है और देखेंगे श्वन संख्या रक्षी सौल की सकती ब्यक्त करने का प्रतीक है क्या है जो स्वन संख्या है रक्षी सौल की सकती ब्यक्त करने का प्रतीक है स्वन संख्या जितनी अधिक होग कि सौल की इसकंदन सक्ति उतनी ही कम होगी कम सौनसंख्या होने पर शौल की इसकंदन सक्ति सक्ति अधिक होगी क्या होगी अधिक होगी तो आपको अची तरीके समझ में आगए अगले प्रशन को बढ़ते हैं अगला प्रशन के क्या है बहुत ही मातुपूर ये भी है और बह विक्रिया का समीकर्ण देजिए आप मेथिल एलकोहल और एथिल एलकोहल में विभेद कैसे करेंगे केवल एक राशानिक परिक्षण था विक्रिया का समीकर्ण देजिए ठीक है तो यहाँ आप देखेंगे मेथिल एलकोहल और एथिल एलकोहल में विभेद आयोडो फार्म प रिक्षंड बारा किया जा सकता है एथिल एलकोहल को जब आयोडीन तथा जली सोडियम हाइडराकसाइड या जली सोडियम कार्बोनेर डिबिलियन के साथ गर्म करते हैं तो पीला क्रिस्टली ठोस आयडो फार्म बनता है यह आपको याद कर लेना है देखेंगे यहां पर कु जिसे आप आयोडीन काते हैं प्लस 6 Nao जिसे आप सोडियम हाइडराकसाइड काते है ठीक है अब तीनों का विक्रिया जब करेंगे तो C-H-I-3 आयडो फार्म बनेगा और 5 Na-I सोडियम आयोडाइड बनेगा प्लस H-C-O-N-A सोडियम फार्मेट बनेगा प्लस 5 H2O बनेगा तो चली यहाँ पर देखेंगे मेथिल एलकोहल आयडो फार्म परिक्षण नहीं देता है जो मेथिल एलकोहल है वह आपको आयडो फार्म परिक्षण नहीं देगा तो मेथिल एलकोहल के अगर आयडो फार्म परिक्षण नहीं देगा ठीक है आयडो फार्म परिक्षण कौन यहाद विधी की इस तत्थ पर आधारित है कि घुलित पदार्थों के आड़ु वह आयन चर्म पत्र जिली में से सरलता पूर्वक बिसरित हो जाते हैं अभी आपको फिगर के जरी यह भी समझाएंगे यानि कहने का मतलब एक चर्म पत्र की जिल्ली रहेगी जिसमें से क्या होगा जो की घुलित पदार्थों को जो अनुगवा आयन चर्म पत्र जिल्ली में से क्या होते हैं सरलता पुर्वक विस्रित हो जाते हैं जबकि कुलाइडिकन उसमें से विस्रित नहीं हो पाते हैं या क पठिनाई से क्या होते हैं विश्रित होते हैं आगे चलिए आगे देखेंगे चैर्मपत्र जिल्ली से बनी एक थैली या किसी वेलनाकार पात्र जिसे अपुहक कहते हैं में कुलाइडी विलियन भर कर उसे बहते हुए जल में निरंबित करते हैं कुलाइडी विलियन में उपस्थित गुलित पदार के कण जिल्ली में से होकर बहते जल के साथ बाहर निकल जाते हैं कुछ दिनों में शुद्ध कोलायडी विल्यन प्राप्त हो जाता है अता कोलायडी विल्यनों के सोधन हेद अपूहन बिधी को प्रयुक्त करते हैं ठीक है तो इसको आप कुछी तरीके समझ में आ गया होगा देखें यहां पर एक फिगर है फिगर में देखें यह हमारी चर् हम क्या करते हैं इंटर करते हैं और यहां से दर्रहुं को क्या करते हैं बाहर निकाल देते हैं ठीक है तो इसी यह क्रिया क्या होते है चलती ही रहती है तो यह बहुत ही सिलो अभी क्रिया है लेकिन बहुत ही किफायती है बहुत अच्छी तरीके से इसको हम यूज कर सकते है चलिए आगा आपको बताते हैं देखे जो अपोहन की प्रक्रिया होती है वो धीमी गती से होती है यदि अशुद्ध सौल की भरी जन्त जिल्ली की थैली के दोरों और इलेक्टोड लगा देते हैं तो अशुद्ध सौल में उपस्थित आने का शुद्धियां इलेक्टोड द अगला देखे क्या है कैनि जारो अभिक्रिया जो की बहुत ही महत्वपूर्ण अभिक्रिया है आपके लिए देखे यह अभिक्रिया क्या काती है इसको कैसे हम समझेंगे कैसे आपको बताएंगे सारी चीज़ों को यहां पर डिसकत करने वाले हैं देखे उन के अलफा हाइडोजन परमाण नहीं होते हैं कास्टिक उछारों के सांद्र विलेनों के साथ क्रिया कराने पर एल्डिहाइट का एक अणू इलकोहल में अपचै तथा दूसरा अणू अमलम में आकसिक्रित हो जाता है तो यह अभिक्रिया कैनि जारो अभिक्रिया कहलाते है चलिए यहाँ पर देखेंगे यह नमबर क्या है 2HCO plus NaOH जिससे आप फार्मेल डिहाइट काते हैं CS3OH मेथिल इलकोहल काते हैं प्लस HC2O Na जिससे आप क्या काते हैं शोरियम फार्मेल परमेल काते हैं तो यहाँ से यह आपको बन जाएगा यहाँ से आप अभिक्रिया को संद इहर भी मिलने वाले हैं टीन उसके बाद देखे दो आक्षिजेन यहाँ पर है एक यहां पर है तो दो एक- तीन riff आपको इधर मिलने वाले हैं एक और लो तीन अक्षिजिन सोरियम की बाद करते हैं mango यहां म Лेगा एक सोरियम आपको यहां मिल जाएगा ठीक है dec delight तरीके से carbon संख्याव को देखे दो यह आ दिखे गी तो यह वी आपको दिखे कि एक और दो ठीक है तो ईस तरीके से आपको अब विक्रिया है जो संतुलित कर लेए चलिए अगला देखेंगे यह आप देखे यह इंग क्रिया आपको ऐसे ही ठीक है चलिए अगला क्या बनेगा 2C6H5CHO plus 2KOH क्रिया करें क्या बनाएगा ठीक है तो यह जो आपके लिए बहुत ही महत्पूर अभिक्रिया है इसको राशानिक समिकर द्वारा समझाना है तो इस अभिक्रिया में कार्बोक्षिलिक अमल के सिलवर लवण की ब्रोमीन से अभिक्रिया करा कर इस अभिक्रिया में सिलवर कार्बोक्षिलेट का वी कार्बोक्षिली करन होता है इसमें क्या होता है अगर हम आपको बताना चाहें तो silver carboxylate का तो जो कि बहुत है मॉँपकुन्ट प्रस्न है मेरी पयार बच्चो अगर आपको वीडियो पसंद आते हैं आपको लाइक, शेथ, येब कमेश दिस्क्राइब है हैं फिर मिलते हैं नेक्ट वीडियो में ने टॉपिक के साथ तब तक